नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बाद अब कल राजस्थान में मंत्रिमंडल का विस्तार होने जा रहा है। भजनलाल शर्मा मुख्यमंत्री हैं, वहां के दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं और अब मंत्रिमंडल के सदस्य उसमें शामिल होंगे। जिन नामों को लेकर के चर्चा हो रही है कि उन्हें मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है, उसमें सबसे बड़ा नाम है डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा का। बुजुर्ग हो चुके हैं लेकिन उम्मीद पूरी है। बाबा बालकनाथ, वही बालकनाथ हैं जिन्हें दूसरा योगी कहा जाता है और जिनको सीएम बनाने की मांग हो रही थी। पहली बार सांसद बने हैं, पहली बार विधायक बने हैं, लेकिन राजस्थान के लोग चाहते थे कि यही मुख्यमंत्री बने। बाद में उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया था कि अभी मुझे बहुत कुछ सीखना है। अनिता भदेल, दीप्ति महेश्वरी, नोकछम चौधरी, जितेंद्र गोठवाल, मदन दिलावर, पुष्पेंद्र राणावत, सिद्धि कुमारी, संजय शर्मा, संदीप शर्मा, जेठानंद व्यास, कैलाश वर्मा, जोगेश्वर गर्ग, महंत प्रतापपुरी, भेराराम सियोल, झाबर सिंह खर्रा, शैलेश सिंह, जवाहर सिंह बेढ़म, सुमिता और गोदारा, हेमंत मीणा। इन नामों की चर्चा हो रही है कि इन्हें मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है। हालांकि ये बीजेपी है, बीजेपी का जो केंद्रीय नेतृत्व है वो ऐसे कामों में यकीन रखता है जो सुन करके लोगों को आश्चर्य हो। आपने देखा होगा कि तीनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों का जैसे ही ऐलान हुआ, किसी को सहसा विश्वास नहीं हुआ कि इन्हें मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है, क्योंकि सब कुछ गोपनीय तरीके से किया गया था। खासतौर से राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का जब चुनाव हुआ तो जिस तरीके से पर्यवेक्षक बनकर के गए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पर्ची पकड़ाई थी वसुंधरा राजे को, तो उनको देख करके ताज्जुब हुआ था कि अच्छा ये मुख्यमंत्री बनेंगे। अब यदि जातीय स्थिति की बात करें तो बीजेपी के 115 विधायकों में जाट समुदाय के 12 हैं, राजपूत समुदाय के 17, ब्राह्मण समुदाय के 12, एससी समुदाय के 23, एसटी के 16, गुर्जर 5, वैश्य 8, रावत 3, नागर धाकड़ 3, कलवी पटेल 3, बिश्नोई 2, सैनी 2, यादव 2, सिंधी 2, देवासी 1, राजपुरोहित 1, जट सिख 1। तो चूंकि लोकसभा चुनाव 2024 का टारगेट एकदम सामने है, इसलिए आपने ये भी गौर किया होगा कि जिन दो राज्यों छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल का गठन पूरी तरीके से हो चुका है, उसमें जाति समीकरण और क्षेत्रीय समीकरण का बहुत ध्यान रखा गया है। ठीक इसी तरीके से राजस्थान में भी ध्यान रखे जाने की उम्मीद है कि चुनाव का सामना करना है। भजनलाल शर्मा को जानबूझ करके मुख्यमंत्री बनाया गया, नया चेहरा है, आरएसएस से इनका ताल्लुक है और वहाँ पे वसुंधरा राजे से भी मुक्ति पानी थी, इसलिए ये चेहरा आगे किया गया। तो अब जो भी मंत्रिमंडल के सदस्य बनेंगे उसमें जाति समीकरण और क्षेत्रीय समीकरण काफ़ी हद तक संतुलित होगा। देखते हैं क्या होता है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.